एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं big bash league bbl 2023 के Eliminator match के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है सिडनी थंडर्स और ब्रिस्बेन हीट के बीच में दोपहर को एक बजे पैंतालीस मिनट पर Sydney show ground stadium Sydney Australia में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको ड्रीम इलेवन की टीम आने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होने वाली है। ध्यान रखिएगा, आपको टॉप बैटर्स फोर बॉलर और लास्ट में डेमो टीम भी मिलने वाली है। तो मेक श्योर की वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर पिच की बात की जाए तो सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना कि सिडनी क्रिकेट ग्राउंड का पिच नहीं है, सिडनी शो ग्राउंड स्टेडियम का पिच है, जो कि डिफरेंट है सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के पिच से। तो इस बात का ध्यान रखना। पिच की बात की जाए तो ध्यान रखना बैटिंग पिच होने वाला है, जहां पर टीम चेंज करना पसंद की क्योंकि एडवांटेज रहने वाला है चेजिंग टीम को। और यहाँ पर फास्ट बॉल स्पिनर से ज़्यादा विकेट पाते हैं। और फर्स्ट स्कोर की बात की तो एक सौ पचास से एक सौ साठ बन सकता है। और last T twenty match record की बात की जाए इस ग्राउंड पर तो थू सिडनी थंडर और स्कॉचर्स के बीच में हुआ था, जिसमें सिडनी थंडर्स की टीम एक सौ ग्यारह रन स्कोर बना पाई थी। उन्नीस ओवर में ऑल आउट हो गई थी और स्कॉचर्स की टीम ने एक सौ बारह रन बनाकर एक विकेट नुकसान पर मैच जीत दर्ज कर लिया था। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात की है, टोटल यहाँ पर बत्तीस टी ट्वेंटी के मैचेस खेले जा चुके हैं Sydney show ground stadium Sydney में। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने सोलह मैचों में, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने सोलह मैचों में जीत दर्ज की है। कोई खास अंतर है नहीं, लेकिन ध्यान ध्यान रखना इस मैच में बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को थोड़ा बहुत एडवांटेज रहने वाला है। अब हम लोग बात करेंगे थू की। थू की बात की है, bbl के लास्ट पांच मैचों में से दो में हार मिली है, तीन में जीत मिली है। यहाँ से ओपन करने वाले मैथ्यूज गिल के, उनके साथ ओपन करेंगे डेविड वार्नर। मैथ्यूज गिल की बात की है, bbl में इनके नाम साठ मैच में सात सौ अट्ठारह रन है, तेईस की ओर से। इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है इसका, इनका ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो जीरो तेरह चौहत्तर not out एक और बीस, इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, इस बात का ध्यान रखना। डेविड वार्नर आएंगे, bbl में इनके नाम आठ मैच में दो सौ पंद्रह रन है सत्ताईस की ओर से। टी ट्वेंटी में इनके नाम एक सौ छह मैच में ग्यारह सौ आठ रन है तैंतीस की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो खराब फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है इस मैच में, खासकर ब्रिस्बेन हीट जैसी टीम के खिलाफ। जेसन संघा आएंगे, bbl में इनके नाम अट्ठाईस मैच में छह सौ सड़सठ रन है उनतीस की ओर से कोई विकेट नहीं मिला है। Right arm leg break bowling कर सकता है और ध्यान रखना बहुत दिन बाद ये bbl का मैच खेल रहा है, कम से कम एक महीने बाद। रिसेंट फॉर्म की बात की है, जीरो रन जीरो कट, दस रन जीरो कट, एक ओवर डालकर दस रन जीरो कट, एक ओवर डालकर अगर ये बॉलिंग कराता है तो सिर्फ एक ओवर कराएगा और हिसाब से इतना इंपॉर्टेंट रहने वाला नहीं है। और लेवल डिवीजन जाएंगे, bbl ने इनके नाम उनतीस मैच में चार सौ तिहत्तर रन है, चौबीस की ओर से कोई विकेट नहीं मिला है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बावन पैंतालीस जीरो दो और नौ पिछले तीन मैच में इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा है और ध्यान रखना इस बात का। एलेक्स रोस आएंगे, bbl में इनके नाम तिरानवे मैच में सत्रह सत्तासी रन है उनतीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो तीन दो चालीस not out छः और चौदह, इनका भी फॉर्म इतना अच्छा नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। डेनियल सैम्स आएंगे, bbl में इनके नाम पचहत्तर मैच में सात सौ इक्कीस रन सोलह की ओर से निन्यानवे विकेट निकाले हैं। Left arm fast medium bowling करते हैं और ध्यान रखना अगर थू की टीम लास्ट में गेंदबाजी करती है, मतलब तब थू की टीम सेकंड गेंदबाजी करती है तो इंपॉर्टेंट पिक साबित होने वाला है डेनियल सैम्स, इस बात का ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है नौ रन चार विकेट एक विकेट पांच रन जीरो विकेट अट्ठाईस रन एक विकेट। बेन कटिंग आएंगे, bbl में इनके नाम एक सौ सोलह मैच में सत्रह सौ आठ रन है तेईस की ओर से सत्तर विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है बीस रन जीरो विकेट जीरो विकेट छह रन जीरो विकेट एक ओवर डालकर नौ रन zero wicket. Nathan McAndrew आएंगे। BBL में इनके नाम बावन मैच में उनचास विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है इक्कीस रन एक wicket zero run zero wicket एक विकेट बारह not out zero wicket. ध्यान रखना है गेंदबाजी बहुत ही अच्छी करा रहा है, हालांकि इसको विकेट नहीं मिल रहे हैं। क्रिस ग्रीन आएंगे। BBL में इनके नाम अट्ठासी मैच में पाँच सौ चालीस रन है, चौसठ विकेट निकाले हैं। राइट आर्म पर बॉलिंग करते हैं और पिछले कई मैचों में अच्छी प्रदर्शन करके आ रहा है। रिसेंट फॉर्म की बात की है इक्कीस रन जीरो विकेट दो विकेट चार रन जीरो विकेट छह not out दो विकेट। गुरविंदर संधू आएंगे। BBL में इनके नाम उनहत्तर मैच में तिरासी रन है, बहत्तर विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट दो विकेट और एक विकेट। ध्यान रखना कई सारे मैच ऐसे खेले हैं जिसमें सिर्फ एक या दो ओवर कराया है, तो मेरे हिसाब से इस मैच में इतने इंपॉर्टेंट पिक होने वाले नहीं है। उस्मान कादिर आएंगे। BBL में इनके नाम सत्रह मैच में सोलह विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो विकेट सात रन जीरो विकेट दो विकेट एक not out zero wicket और तीन wicket. Right arm leg break bowling करते हैं। स्टार्टिंग ओवर से हाथ डालने वाले हैं G Sandhu C Green D Sams. Death over डालेंगे U Qadir C Green N McAndrew D Sams. Bench में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। लास्ट मिनट्स अपडेट्स में अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग खासकर आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से। इधर से आप डेविड वार्नर को पिक कर सकते हैं, उसके साथ साथ बात की जाए तो इधर से आप ओलिवर डेविस को ट्राई कर सकते हैं, अच्छा बल्लेबाज है, हालांकि पिछले तीन मैच में इतनी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से आप डेनियल सैम्स को ट्राई कर सकते हैं, बेन कटिंग को भी आप ट्राई कर सकते हैं, अच्छा पिक होने वाला है, साथ आपको दो ओवर करके देने वाला है। उसके साथ साथ बात की जाए इधर से नाथन मैकेंड्रू को पिक करना है, इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, और क्रिस ग्रीन को पिक करना है, उस्मान कादिर को भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई थू की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि ही की। इनकी बात की जाए BBL के लास्ट पांच मैचों में से पिछले मैच में हार मिली है, बाकी चार मैच जीत करा रहे हैं। यहाँ से ओपन करने वाले हैं उस्मान ख्वाजा, उनके साथ ओपन करेंगे Josh Brown first. Usman Usman Khawaja की बात की है BBL में इनके नाम पैंसठ मैच में उन्नीस सौ चौदह रन है इकतीस की ओर से। BBL में इनका रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन BBL के इस सीजन में इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा, इस बात का ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो दो चौदह अट्ठारह चौबीस और दस खराब फॉर्म में चल रहे हैं, मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक होने वाले नहीं है। जोश ब्राउन फर्स्ट आएंगे। BBL में इनके नाम दस मैच में एक सौ इकहत्तर रन है सत्रह की ओर से। टी ट्वेंटी में इनके नाम बाईस मैच में नौ सौ तिहत्तर रन है तिरालीस की ओर से चार विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो ये भी खराब फॉर्म में चल रहे हैं, मेरे हिसाब से ये भी इतना इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है। मान्य लबुचाने आएंगे। BBL में इनके नाम तेईस मैच में तीन सौ बहत्तर रन है अठारह की ओर से बारह विकेट निकाले हैं। Right arm leg break bowling कर सकता है। BBL के कई सारे मैचेज में बॉलिंग कराया है लास्ट सीजन, लेकिन इस सीजन बिल्कुल बॉलिंग नहीं करा रहा है। अगर करा भी रहा है तो सिर्फ एक ओवर कराया था एक मैच में। रिसेंट फॉर्म की बात की है छियालीस छः अट्ठाईस एक और पाँच बॉलिंग कराने के चांसेस के कम रहेंगे। अगर आपको लगता है कि बैटिंग से आपको पॉइंट देने वाले हैं तभी पिक करना है इनको, नहीं तो नहीं पिक करना है। मैट रेनशॉ आएंगे। BBL में इनके नाम उनसठ मैच में बारह सौ पंचानवे रन है, पच्चीस की ओर से नौ विकेट निकाले हैं। राइट आर्म ओवर बॉलिंग कर सकता है और ध्यान रखना ये भी पिछले मैच में बॉलिंग नहीं कराया था। अगर बॉलिंग कराया कराएगा भी तो सिर्फ एक ओवर। रिसेंट फॉर्म की बात की है नब्बे not out एक विकेट इकतालीस रन एक विकेट सात run zero wicket. Sam Hain आएंगे। BBL में इनके नाम पाँच मैच में एक सौ तिरालीस रन है सैंतीस की ओर से। टी ट्वेंटी में इनके नाम चौरानवे मैच में सत्ताईस सौ अड़सठ रन है छत्तीस की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है छः पाँच तैंतीस not out तिहत्तर not out छब्बीस अच्छे फॉर्म में चल रहा है।
खासकर पिछले तीन मैच में तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। जिमी पियर्सन आएंगे bbl में इनके नाम एक सौ दो मैच में सोलह सौ दो रन है तेईस के ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो आठ बाईस तीन सत्तावन आठ और उनतालीस मेरे हिसाब से ये भी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है, क्योंकि अगर ऊपर के बल्लेबाज फॉर्म में नहीं है, जल्दी आउट हो जाते हैं तो इसको, इसको ज़्यादा गेंद खेलने का मौका मिल सकता है और आपको अच्छे पॉइंट दे सकता है। माइकल नेसर आएंगे bbl में इनके नाम चौरासी मैच में आठ पाँच सौ तीन रन है, पंचानवे विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है एक रन चार विकेट, छः रन तीन विकेट, जीरो विकेट तीन रन चार विकेट, बहुत ही शानदार गेंदबाजी कर रहा है। मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जेम्स बाइजले आएंगे bbl में इनके नाम तीस मैच में तीन सौ उनतीस रन है, अट्ठारह के ओर से तीस विकेट निकाले हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है नौ रन एक विकेट, तेरह not out एक विकेट, एक विकेट, दस not out एक विकेट। ध्यान रखना राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करता है और आपको डेथ में दो ओवर करके देने वाला है। माइकल नेसर का कंफर्म नहीं है, हालांकि पिछले मैच में इसने दो ओवर डाला था माइकल नेसर ने, लेकिन बहुत सारे मैचेस में डेथ में बॉलिंग नहीं कराया है। माइकल नेसर सिर्फ एक ओवर कराया है, कराया भी है तो तो इस बात का ध्यान रखना है कि जेम्स बाइजले बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है मेरे हिसाब से। मैथ्यू कुल्लेमन आएंगे bbl में इनके नाम इकतीस मैच में चौबीस रन है, तेईस विकेट निकाले हैं। स्लो लेफ्ट आर्म अथवा गेंदबाजी करते हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है दो विकेट, एक not out, zero wicket, zero wicket, zero wicket और एक विकेट। मिचेल स्वेप्सन आएंगे bbl में इनके नाम सड़सठ मैच में अट्ठावन विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है एक wicket, zero wicket, zero wicket, दो विकेट और एक विकेट। ये भी राइट आर्म लगभग बॉलिंग करते हैं, पिछले दो मैच में अच्छी गेंदबाजी किया है। स्पेंसर जॉनसन आएंगे bbl में इनके नाम छह मैच में पांच विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट। ध्यान रखना इन सारे मैचों में इसने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की है, हालांकि इसको विकेट नहीं मिले डेथ में कई सारे मैचेज में ब्रिस्बेन हीट की टीम को जिताया है, तो इस बात का ध्यान रखना। स्टार्टिंग को बस डालने वाले हैं यम नेसर या जॉनसन, जे बेजले। डेथ को डालेंगे M Kuhnemann, J Bazley, M Neser और यस जॉनसन। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर को खेलता है स्टेट Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। लास्ट मिनट्स अपडेट्स में अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खासकर आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से इधर से मान्य लबुचाने को ट्राई कर सकते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से। उसके साथ साथ बात की है मैट रेनशॉ को पिक कर सकते हैं, साइम हेन को आप बैटिंग सेक्शन से ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की है इधर से जिमी पियर्सन को आप विकेट कीपिंग सेक्शन से पिक कर सकते हैं, अच्छा पिक होने वाला है। उसके साथ साथ बात की है इधर से Michael Neser, James Bazley must most important pick होने वाला है, इस बात का ध्यान रखना। उसके साथ साथ बात की है इधर से आप स्पेंसर जॉनसन को पिक कर सकते हैं। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नया हो तो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैं आने वाले हर मैच कवर करने वाला हूं, तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। अब बात करते हैं डेमो टीम की। तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है जे पियर्सन, एम गिलक्रिस्ट को। बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है D Warner, O Davies, S Hain को। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है M Neser, D Sams, J Bazley को। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है C Green, N McAndrew, S Johnson को। कैप्टन में रहने वाले डी सम्स, वाइस कैप्टन रहेंगे जे बाजले, लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन शॉर्ट होने के बाद। तो thank you भाई, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ Telegram चैनल को ऑन करना मत भूलना, क्योंकि Telegram चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.